आपका स्वाधत है हम आज बनाने जा रहे हैं डोरा के जो की बच्चों की बहुत फेड़ेड डिस है इसी डोरेमान भी बहुत अधिक पसंद करता है यह डिस बहुत ही अच्छी लगती है बच्चों को बच्चे से बहुत प्रेम से खाते हैं आप चाहें तो बच्चों की लैंच में भी इसको दे सकते हैं यह देखिए यह मैंने बना कर रखा इसको मैं आपको दिखाती हूं कि यह कितना अच्छा होता है और कितना टेस्टी होता है कि यह देखिए कितना बढ़िया बनाए बहुत सॉट है बहुत स्पंजी है देखिए से बहुत स्पंजी बना हुआ है एक बाद जरूर ट्राई करें ब्रेट जैसा बना हुआ है नास्ते में भी इसको खा सकते हैं तो चलिए इस रेस्पी को अब बनाना शुरू करते हैं बनाने के लिए हमने लिया है दो कटोरी आटा जो कि मैंने यही कटोरी से लिया हुआ है इसी कटोरी से हमने टीसी वी सुगर लिये जो कि मिक्सर में हमने चीनी को पीस लिया है और एक ग्लास हमने दोद लिया है आध आट को बावल में डालती है, इसमें डालेंगे चीनी पाउडर, युदि इसको मिक्स कर लेंगे, आप इसमें डालेंगे बेकिंग पाउडर, जोकि मैंने 1.5 ती स्पून लिया था, इसमें अट करेंगे हनी, हनी से इसका टेस्ट बहुत अच्छा आता है, यह बच्चों को ब अब इसमें एट करेंगे मिल्क, फ्रेंट्स हमारा वेटर बनके रेडी है लेकिन इसमें एक ग्लास की जगे डेड़ ग्लास दूद्ध लग पड़ा है आप भी ध्यान रखिए अगर इतनी आप सामान का बनाते हैं तो आप उसमें डेड़ ग्लास दूद्ध आराम से लग जा की इसके लिए हम इतना इता बिटर पड़ाग लगाए अब इसको हम प्लट देंगे दो मिनीट के लिए को ही करना था है हमारा दोर कीक बने कि कैसे तयार हो गया है कि मैंने स्लो गैस पर पकाया है दो मिनट के लिए कि दूसरी परत हम बनाने के लिए इसमें डोरा केक के लिए वेटेट को डाल रहे हैं इसको हमने पहले से ही ग्रीज कर लिया था फिर दो मिनट के लिए इसको पकाएंगे अब फ्रेंड्स इसको परत लेंगे हमारे डोरा केक बन कर तयार है आप इन में हम चॉकलेट सीरप लगाएंगे चॉकलेट सीरप लगाएंगे यह बच्चों की बहुत ही जदा पसंदी तड़ी से देखिए कितना बढ़िया हो कितना सॉप्ट बना हुआ है एक बार इसको जरूर ट्राइ करें हमरी और जरूर बनाएं इस देखिए कितना अच्छा दिख रहा है कितना यह देखने में समने अ छए लग रहा हुँ च्मिश पंता है लाइक करें अगर मेरी डीस पसंद आही हो आप बाइब बाइ